Hello students, welcome to Toppers Zone. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जिसके हम Basic Numericals देखेंगे। सो, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आपको आने वाली सारी नोटिफिकेशंस मिल सके और वीडियो को पूरा एंड तक देखें। सो, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो से। तो आ, काफ़ी स्टूडेंट्स को जो डाउट रहता है इस मोशन के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने में, फॉर्मूला यहाँ पर क्वेश्चन में लगेगा है। सो, ये वीडियो जो है मेरे को काफ़ी स्टूडेंट्स ने बोला था कि मोशन के Basic Numericals की वीडियो जो है आप बनाइए, तो मैंने ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए अपलोड करी है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो इसके अंदर हम बेसिक से जो है न्यूमेरिकल देखेंगे मोशन के। तो सबसे पहले मोशन के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए आपको इसके फॉर्मूलेज पता होने चाहिए, ठीक है। अगर आपको इसके सारे बेसिक फॉर्मूले पता है, स्पीड का, डिस्टेंस का, वेलोसिटी का और एक्सेलरेशन का, या और भी जो भी फॉर्मूले इस चैप्टर में यूज़ होंगे, सारे फॉर्मूले की आपको नॉलेज होनी चाहिए। और अगर किसी को भी फॉर्मूलेज में डाउट है तो मैं इसका जो लिंक है अपनी प्रीवियस वीडियो जो मोशन के फॉर्मूलेज हैं वो मैं कमेंट में पिन कर दूंगी, आप वहाँ से चेक कर लेना। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो क्वेश्चन नंबर वन में देखते हैं क्या गिवन है। An electric train is moving with a velocity of thirty metre per second, how much distance will it travel in thirty seconds. तो इसका सोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पर चीज़ें पता होनी चाहिए क्या क्या चीज़ गिवन है। तो वेलोसिटी यहाँ पर गिवन है थर्टी मीटर पर सेकेंड। अब वेलोसिटी का सिंबल भी पता होना चाहिए, स्मॉल we होता है, ठीक है। अब यूनिट आपको पता होना चाहिए तभी आप इसको वेलोसिटी लिखेंगे। और यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि इलेक्ट्रिक ट्रेन है जो मूव कर रही है जिसकी वेलोसिटी है, वेलोसिटी मतलब स्पीड ही होता है, ठीक है। बट यहाँ पर वेलोसिटी लिखा हुआ है तो आप वी से डिनोट कर लीजिए इसे, थर्टी मीटर पर सेकेंड। अब यहाँ पर पूछा how much distance will it travel in thirty second. It means जो डिस्टेंस है वो हमें फाइंड आउट करना है। अब डिस्टेंस जो है आपकी एनसीईआरटी बुक में स्मॉल एस से डिनोट किया हुआ है, आप स्मॉल एस से ही से डिनोट कर लें, ठीक है। अब हम यहाँ पर टाइम गिवन है, बिकॉज यूनिट जो है वो टाइम की क्या होती है, सेकेंड्स, तो स्मॉल टी हमें यहाँ पर गिवन है थर्टी सेकेंड। अब यहाँ पर आपको वेलोसिटी गिवन है, टाइम गिवन है, ठीक है। तो आपको डिस्टेंस का फॉर्मूला देखना है क्या होता है। अब आपको पता है स्पीड क्या होती है, मतलब कि speed is equal to distance upon में टाइम होता है, ठीक है। अब वेलोसिटी यहाँ पर क्या थी, v, और s यहाँ पर क्या है, डिस्टेंस। यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं s जो हमने डिस्टेंस के लिए डिनोट किया है, और t यहाँ पर क्या है, टाइम। अब यहाँ पर सिंपल सा फॉर्मूला बन गया, speed is equal to distance upon में टाइम। बट यहाँ पर हमारे को डिस्टेंस निकालना है तो हम सिंपली क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। अभी यहाँ पर आपको ये भी चेक करना है कि जो यूनिट्स हैं वो यहाँ पर सिमिलर दे रखे हैं कि अलग अलग दे रखे हैं। अब वेलोसिटी की यूनिट यहाँ पर मीटर पर सेकंड दे रखी है और टाइम की सेकंड, तो यहाँ पर स्मॉल यूनिट्स दे रखे हैं, तो आपको यहाँ पर यूनिट्स को कन्वर्ट नहीं करना है, ठीक है। अगर यहाँ पर किलोमीटर पर आवर दे रखा होता, टाइम मिनट से सेकंड में होता, तो आपको यूनिट्स जो है वो सेम करने पड़ते हैं, ठीक है। तो इस केस में आपको यूनिट्स चेंज नहीं करने, सिंपली यहाँ पर वैल्यूज पुट कर देनी है। अब वेलोसिटी यहाँ पर कितनी है, थर्टी, और टाइम कितना है यहाँ पर? थर्टी। तो जब आप थर्टी और थर्टी को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा? नाइन हंड्रेड। तो ये नाइन हंड्रेड क्या हो गया? मीटर, बिकॉज डिस्टेंस है यहाँ पर, तो हम डिस्टेंस यहाँ पर किस में लिखेंगे? मीटर में, क्योंकि यहाँ पर हमें जो वेलोसिटी है वो मीटर पर सेकंड में दे रखी है, टाइम सेकंड में दे रखा है। और अगर किसी को यूनिट्स भी प्रॉब्लम होती है कि डिस्टेंस की यूनिट क्या होगी, तो वो फॉर्मूले से ही बनती है। तो आप सिंपली यहाँ पर क्या करें, अब आपको पता है वेलोसिटी की यूनिट कितनी है, मीटर पर सेकंड। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि जो वेलोसिटी की यूनिट है वो मीटर पर सेकंड होती है, और यहाँ पर डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, मीटर होती है, और टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकंड। तो यहाँ से वेलोसिटी की यूनिट में निकल आई मीटर पर सेकंड। और इसी तरह से अगर आपको यहाँ पर डिस्टेंस की यूनिट फाइंड आउट करनी है तो वेलोसिटी की यूनिट कितनी होती है, मीटर पर सेकंड, और यहाँ से टाइम की यूनिट कितनी होती है, सेकंड। तो सेकंड से सेकंड कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर मीटर आ गया। तो इस तरह से भी आप यूनिट्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला लगाया है, speed is equal to distance upon में टाइम, और डिस्टेंस फाइंड आउट करना था तो distance is equal to speed into time. तो यहाँ पर आंसर आ चुका है एस मतलब distance is equal to nine hundred metre. Okay, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two. So question number two यहाँ पर आ, देखते हैं क्या चीज़ गिवन है। A van accelerates uniformly and its velocity changes from 5 meter per second to 25 meter per second in time t. Find its average velocity. तो सबसे पहले आपको यही चीज़ देखनी है क्या आपको गिवन है। अब देखो एक वैन है जो चल रही है जिसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, मतलब कि इनिशियल वेलोसिटी से उसकी वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी हो रही है, मतलब you to we. तो यहाँ पर आपको गिवन क्या क्या चीज़ें हैं, यू मतलब कि फाइव मीटर पर सेकेंड मतलब इनिशियल वेलोसिटी। अब नेक्स्ट यहाँ पर जिस वेलोसिटी में चेंज हो रही है वो कौन सी वेलोसिटी है, फाइनल, मतलब small v which is equal to twenty five metre per second. यहाँ पर आप लिख भी सकते हैं फाइनल वेलोसिटी। अब देखिए यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी फाइंड आउट करनी है, तो आप सिंपली ऐसे लिख लें average velocity is equal to u plus v divide by two. अब एवरेज वेलोसिटी का ये फॉर्मूला होता है u plus v divided by two, ठीक है। या फिर आप एवरेज वेलोसिटी को भी शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं V A V, average velocity, A V average के लिए हो जाएगा और वी वेलोसिटी के लिए। अब सिंपली यहाँ पर क्या करना है, पुट वैल्यूज, यू भी हमें गिवन है, वी भी गिवन है और डिवाइड बाय टू करना है। तो वी ए वी मतलब एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी और यू कितना है आपके पास, five plus twenty five divide by two. तो क्या हो जाएगा twenty five plus five which is equal to thirty divided by two and which is equal to fifteen metre per second. अब यहाँ पर यूनिट मीटर पर सेकेंड लगेगा बिकॉज यहाँ पर हमने वेलोसिटी ही फाइंड आउट करी है, बस एवरेज वेलोसिटी है, यूनिट सेम रहेगा, चाहे वेलोसिटी हो, एवरेज वेलोसिटी हो, इनिशियल वेलोसिटी हो, फाइनल वेलोसिटी हो, यूनिट मीटर पर सेकेंड ही रहता है, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस हैं, ये आपको आने चाहिए। इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको फॉर्मुलेज आने चाहिए, तो आप फॉर्मुलेज वाली वीडियो भी चेक कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड।
सो क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखते हैं क्या चीज़ गिवन है। A car travels a distance of 360 kilometre in 5 hours, what is its speed in metre per second. तो देखते हैं सोल्यूशन, गिवन क्या क्या चीज़ें हैं। सो, यहाँ पर हमें डिस्टेंस दे रखा है, तो डिस्टेंस आप स्मॉल डी से भी डिनोट कर सकते हैं, स्मॉल एस से भी। एनसीईआरटी बुक में स्मॉल एस है तो आप स्मॉल एस से डिनोट कर लें। Small S that is 360 kilometre distance है, ये ब्रैकेट में लिख भी सकते हैं डिस्टेंस। अब नेक्स्ट यहाँ पर क्या दे रखा है, इन फाइव आवर्स। फाइव आवर्स मतलब आवर्स किसकी यूनिट होती है, टाइम की। तो स्मॉल टी हमें कितना गिवन है, फाइव आवर्स। ठीक है, ये टाइम लिख लेंगे हम। अब यहाँ पर हमें स्पीड फाइंड आउट करनी है। ठीक है, अभी हमने फर्स्ट क्वेश्चन भी स्पीड डिस्टेंस टाइम से रिलेटेड ही देखा था, तो यहाँ पर हमने स्पीड फाइंड आउट करनी है। तो स्पीड का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, speed is equal to distance upon में टाइम। और अगर हम इसको इसकी is equal to S divided by T. अब सिंपली यहाँ पर वैल्यूज पुट कर देंगे। ठीक है, वैल्यूज पुट करेंगे तो एस की वैल्यू कितनी है हमारे पास, 360, और टाइम की वैल्यू कितनी है, 5। तो सिंपली कट हो जाएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और यहाँ पर हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन। ठीक है, तो कितना आ गया, 72 किलोमीटर पर आवर। अब इस क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि हमें स्पीड तो मीटर पर सेकंड में फाइंड आउट करनी है, तो या तो आप पहले किलोमीटर को मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और फाइव आवर्स जो टाइम है उसे भी सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर सिंपली जब आपने यहाँ पर स्पीड फाइंड आउट कर ली है तो वन किलोमीटर में हमारे पास कितने मीटर होते हैं, थाउजेंड मीटर, और वन आवर के अंदर हमारे पास कितने सेकेंड्स होते हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स। तो इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। सिंपली हमने करना क्या है, सेवेंटी टू इंटू किलोमीटर थाउजेंड और डिवाइड बाय आर है तो आर के लिए हम कितना लगा देंगे, थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो जब इसे आप सॉल्व कर लेंगे थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू और टेन को जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो, तो यहाँ पर हमारे पास स्पीड की वैल्यू आ चुकी है, मीटर पर सेकंड में हमने इसे कन्वर्ट कर दिया है, तो स्पीड को हमने डिनोट किया था स्मॉल we से। ठीक है, तो यहाँ पर आ गई value twenty metre per second and that is your answer. तो यहाँ पर भी बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था जिसके अंदर हमने स्पीड फाइंड आउट करनी थी, हमने फॉर्मूला लगाया है डिस्टेंस अपॉन में टाइम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर आगे बना है। A cyclist once goes round a circular track of diameter 105 meter in 5 minutes. Calculate his speed. तो इसके अंदर देखते हैं क्या क्या चीज़ें गिवन है। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, जो साइकिलिस्ट है वो सर्कुलर राउंड में घूम रहा है, मतलब सर्कुलर जो है वो राउंड ले रहा है और उसका डायमीटर हमें गिवन है यहाँ पर और टाइम गिवन है। ठीक है, हमें स्पीड फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले गिवन चीज़ें लिखेंगे, क्या क्या चीज़ है। बस इसमें ये चीज़ ध्यान रखनी है, जो सर्कुलर ट्रैक होता है उसका जो डिस्टेंस होता है वो सरकमफेरेंस के इक्वल होता है। ठीक है, तो हम सबसे पहले गिवन चीज़ें लिख लेते हैं कि हमें यहाँ पर गिवन क्या है। एक तो डायामीटर डायमीटर मतलब कि स्मॉल डी हमें कितना दे रखा है, 105 मीटर, ठीक है। और टाइम, टाइम कितना दे रखा है, 5 मिनट्स, ठीक है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, स्पीड निकालनी है। तो आपको स्पीड का फॉर्मूला पता होना चाहिए। स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। और मैंने आपको भी बोला था कि जो यहाँ पर डिस्टेंस होता है वो सरकमफेरेंस के इक्वल होता है, तो हम डिस्टेंस को सरकमफेरेंस लिख सकते हैं अपॉन में टाइम। अब सरकमफेरेंस जो होता है सर्कुलर ट्रैक का, वो आपको पता होना चाहिए होता है पाई डी अपॉन में टाइम, ठीक है। टाइम एज इट इज रहेगा और सरकमफेरेंस जो है हो जाएगा पाई डी, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें वैल्यूज पुट कर लेंगे। हमारे पास यहाँ पर पाई की वैल्यू जो होती है वो आपको पता है ट्वेंटी टू बाई सेवन होती है, ठीक है। और यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो ट्वेंटी टू बाई सेवन और डायमीटर की वैल्यू हमें गिवन है 105। अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा कि जब यहाँ पर मतलब डायमीटर मतलब कि डिस्टेंस जो यहाँ पे दे रखा है वो मीटर में गिवन है और टाइम मिनट्स में, तो ये जो यूनिट है वो बिल्कुल ही डिफरेंट दे रखी है। टाइम की यूनिट जो मिनट है उसको हम पहले सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो 5 मिनट्स को जब आप कन्वर्ट करेंगे तो 60 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, जब हम सेकंड में कन्वे-, करेंगे कन्वर्ट तो 60 इंटू फाइव कितना हो जाएगा, 300 सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपली टाइम की वैल्यू को पुट कर देंगे 300, और जब आप इसे सॉल्व करेंगे 22 into one hundred five divide by twenty one hundred, जब 300 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपका आ जाएगा 2100। और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो, तो 22 को जब आप 105 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 2310 अपॉन में 2100। जो जब आप सॉल्व करेंगे स्पीड की वैल्यू मतलब जिसे आप v से डिनोट करते हैं 2310 डिवाइड बाई 2100 करेंगे तो अप्रॉक्स आ जाएगा 1.1 metre per second and that is your answer. तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। इसके अंदर हमें करना क्या है कि जो स्पीड फाइंड आउट करनी है उसका फॉर्मूला लगाया है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, और डिस्टेंस की जगह जो है हमें पता है कि सर्कुलर ट्रैक की बात हो रही है तो डिस्टेंस जो सर्कुलर ट्रैक का होता है वो सरकमफेरेंस के इक्वल। तो ठीक है, सरकमफेरेंस की जगह हमने पुट कर दिया पाई डी अपॉन में टाइम, और सिंपली यहाँ पर वैल्यूज पुट करी और हमारा आंसर आ गया यहाँ पर स्पीड की वैल्यू मतलब v की वैल्यू आ गई 1.1 मीटर पर सेकेंड। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने बेसिक से मोशन के 4 न्यूमेरिकल्स देखे हैं। So thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and comment.